अस्सलाम वालेकुम। इस लेक्चर के अंदर ना बहुत मज़ा आने वाला है because we are going to create Pakistani map according to different kind of criteria. और मैं डेटा से लेके एट द एंड प्लॉट बनाने तक आपको सारी चीज़ें दिखाने वाला हूँ। डेटा कहाँ से लेना है, कैसे लेना है, कैसे सर्च करना है, ये भी सब कुछ इस लेक्चर के अंदर आपको बताने वाला हूँ। तो फॉलो करने से पहले आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि इसको शुरू से एंड तक देखें और साथ में प्रैक्टिस भी करते जाएं ताकि आप Power BI को और भी मास्टर कर सकें। Let's jump into it. Screen आपके सामने हाजिर है। यहाँ पे हमने गूगल पे जाना है। गूगल पे जाने के बाद हमने यहाँ पे गूगल डेटा सर्च पे चले जाना है, ठीक है। So this is a kind of search engine जहाँ पे जाने के बाद आप यहाँ पे कुछ भी सर्च कर सकते हैं। मैं यहाँ पे लिखता हूँ Pakistan और साथ में लिखता हूँ पॉपुलेशन, तो हमारे पास पॉपुलेशन ऑफ Pakistan का ये डेटा आ जाएगा। और मैं जैसे फ्री पे क्लिक करूंगा तो ये मेरे पास सिर्फ और सिर्फ फ्री डेटा जो है वो शो करवाएंगे। So here you can see कि हमारे पास हिस्टोरिकल डेटा है 1960 से लेके 30 दिसंबर 2022 तक का डेटा है हमारे पास। और यहाँ पे ये डेटा का लिंक दिया हुआ है कि आप इस तरीके से डाउनलोड फॉर्मेट के अंदर जा सकते हैं। एट्रीब्यूशन ये है, सो ऑन सो फोर्थ। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, let's see कि ये हमारे पास डेटा देते हैं कि नहीं देते। और ऑब्वियसली मैं डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद डाउनलोड डेटा पे क्लिक करता हूँ और जैसे मैं डाउनलोड डेटा पे क्लिक करता हूँ they are asking me for money. So most of the time आपके पास इस तरीके से भी होता है काम कि आप डेटा को एक्सपोर्ट करना चाहते हैं या कोई भी काम करना चाहते हैं, then it asks you for money. So for example मैं यहाँ पे समरी पे क्लिक करके देखता हूँ कि क्या ये डेटा मेरे पास वैसे अवेलेबल है। अगर नहीं available then we will see, और otherwise we will go to another source और वहां से अपना डेटा इकट्ठा करेंगे। सो this doesn't work. अब हमारे पास नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे हमारे पास ये वाला इंफॉर्मेशन है, ये एक्सप्लोर्ड एट this data है, सब स्टैक, सब, सुबाक डेटा कैटलॉग भी है, and then there are many other things जो यहाँ पे हमारे पास population density per at 100 metre resolution, world population provide, ये वो फलां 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 फलां, यहाँ पे सारा कुछ है। Pakistani data available from world pop here. तो वो कहते हैं कि जी ये पेज जो है आपको यहाँ पे भेजने की कोशिश कर रहे हैं, हम वहाँ पे चले जाते हैं और this page doesn't exist, so that happens. अब हम आगे चलते हैं, यहाँ पे आते हैं ट्रेडिंग इकोनॉमिक डेटा, और यहाँ पे आपके पास फिर अगेन वही वेबसाइट ओपन हो जाती है। That's a kind of thing. अब यहाँ पे अगर मैं क्लिक करूँ Pakistan सेंसस, और यहाँ पे मेरे पास एक और है Pakistan सब नेशनल पॉपुलेशन स्टैटिस्टिक्स, तो यहाँ पे अगर मैं क्लिक करता हूँ तो मुझे केगल की वेबसाइट पे ले जाते हैं, और यूजुअली केगल का डेटा जो होता है वो बेसिकली अच्छा होता है, and then you can have a look, और इस डेटा को आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। जैसे मैं इस पर डाउनलोड पे क्लिक करूंगा it will ask me कि आप साइन इन करें और आपको साइन इन करना पड़ेगा। But on the other side जैसे मैं Pakistan पॉपुलेशन के यहाँ पे जाता हूँ, यहाँ पे ये डेटा जिप और सीएसवी में अवेलेबल है। डेटा डॉट वर्ड पे जाते हैं, यहाँ पे देखते हैं कि जी हमारे पास डेटा ये आता है या नहीं आता, and then we will see कि ये डेटा हमारे पास किस तरीके से अवेलेबल है। और यहाँ पे जैसे मैं क्लिक करता हूँ, डाउनलोड पे क्लिक करता हूँ, and it again ask me कि आप जी इसका अकाउंट बना लें। सो यूजुअली that happens. लेकिन केगल के ऊपर अगर आपका अकाउंट बना हुआ है then you can actually work on this data. मैं यहाँ पे अपना साइन इन कर लेता हूँ पहले केगल के ऊपर, because I don't want to show my account on Kaggle. और मैं जैसे इसको साइन इन करता हूँ तो ये मेरे पास केगल के ऊपर ये इस तरीके से आ गया हूँ मैं, ठीक है। और मैं डेटा को पहले एक्सप्लोर करूंगा, हमें जो लोकेशन वगैरह चाहिए वो इसमें मौजूद होगी, then we can only, uh, do this kind of analysis, otherwise it would be, uh, hard for us. So यहाँ पे चेक करें कि जी ये हमारे पास बलूचिस्तान का डेटा है and some other data sets हमारे पास मौजूद हैं, और यहाँ पे रूरल, अर्बन और ये इस तरह का डेटा मौजूद है। मैं इसे डाउनलोड करता हूँ। डाउनलोड करने के बाद ये मेरे पास जिप फाइल के अंदर आ गया। मैं अब अपने फोल्डर में जाता हूँ, यहाँ पे जो हमने डेटा सेट फॉर प्रैक्टिसेस के लिए रखे हुए हैं मैं वहाँ पे जाता हूँ। डाउनलोड से मैं इसको कॉपी करता हूँ। कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पे इसे पेस्ट करता हूँ। पेस्ट करने के बाद मैं इससे एक्सट्रैक्ट करता हूँ। यहाँ पे एक्सट्रैक्ट करने के बाद ये मेरे पास इस तरीके से डेटा आ जाता है। I will remove the other data, मैं इसको रिमूव कर दूंगा और यहाँ से ये मेरे पास Pakistan सेंसस का डेटा है, इसे मैं कट करके यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा और यहाँ से आर्काइव को भी डिलीट कर दूंगा। So now I have this data set. मैं इसे एक्सेल में ओपन करके पहले एक दफ़ा देख लेता हूँ डेटा कैसा है। और do not convert this, we don't want to convert this क्योंकि ये डेटा हमारे पास है। सो हमारे पास ये डिफरेंट कॉलम्स हैं जिनके ऊपर हमारे पास डेटा मौजूद है and then you can see कि आपके पास बलोचिस्तान है। मैं यहाँ पे अगर डेटा फिल्टर लगाऊँ अपने पास शिफ्ट एल, तो ये हमारे पास इस तरीके से फाटा, इस्लामाबाद, के पी के, पंजाब एंड सिंध, ये चार हमें एरियाज दिखा रहे हैं। And there is no city name here. Yes, city name कोई नहीं है हमारे पास इस वक्त। सो और here it is, yes, तहसील हमारे पास मौजूद है and then we have area nearby, yes we have this data. तो मेरे पास ये डेटा आ गया जनाब वाला, मैं इसको सेव किया हुआ है Pakistan की सेंसस का 2017 का डेटा। अब हम Power BI में जाते हैं। यहाँ पे मैं लिखता हूँ 19 और इसको मैं बोलता हूँ Pakistan map. इसके अंदर जाने के बाद हमने अपना डेटा पहले वर्कबुक से रीड कराना है। यहाँ पे हमारे पास एक्सेल का डेटाबेस आ रहा है but we can't see the other data. उसकी फॉर्मेट क्या है वो पहले देख लेते हैं। ये माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की ही फॉर्मेट है but it doesn't show anything like that. सिर्फ सैम्पल सुपर स्टोर का डेटा आ रहा है और कोई डेटा नहीं आ रहा। सो ओके, ये कॉमा सेपरेटेड वैल्यू हमारे पास सी एस वी फाइल है ये बेसिकली। तो मैं क्या करता हूँ, गेट द डेटा पे क्लिक करने के बाद मैं टेक्स्ट या सी एस वी फाइल लेता हूँ और यहाँ से मेरे पास, अ, हम्म, Pakistan सेंसस का डेटा आ गया। ओपन करता हूँ इसे। ओपन करने के बाद ये मेरे पास इस तरीके से डेटा आ गया, ठीक है। और लोड इसे कर लेते हैं ताकि हमारे पास ये डेटा जो है वो लोड हो जाए। And, uh, obviously it will take some time, लेकिन जैसे हमारे पास डेटा लोड हो जाएगा it will show up in databases like here.
सो हमारे पास ऑर्डर का डेटा, टिप्स का डेटा और यहाँ पे Pakistan का डेटा भी आ गया, ठीक है। So this is our data looks like, और यहाँ से हम इस डेटा को देख भी सकते हैं कि ये हमारे पास डेटा है। और यहाँ से अगर मैं Pakistan के डेटा को सिलेक्ट करूँगा, you will see data like this, जिसके अंदर काफ़ी नल वैल्यूज़ भी हैं, सो ऑन सो फोर्थ, बाकी चीज़ें भी हैं। अगर मैं अब हर कॉलम को नाम देना चाहूँ, that would be a nice strategy, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास अगर आप गौर करें तो कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसका नाम दिया गया हो, ठीक है। So we can actually name each column और इस डेटा को और भी रिफाइन कर सकते हैं, but on the other side we can see कि ये डेटा इस तरीके से भी आ रहा है। एक और तरीका कार भी है इस डेटा को लोड करने का, वो ये है कि आप किसी भी फाइल को, सी एस वी फाइल को एक्सेल में ओपन करें और इसे कन्वर्ट करें। कन्वर्ट करने के बाद सेव एज करें। सेव एज करने के बाद इसको आप एक्सेल एस एक्स में सेव कर लें, यानी कि एक्सेल वर्कबुक में सेव कर लें, then it will show like this, ठीक है। अब ये मेरे पास एक्सेल की फॉर्मेट में भी आ गया Pakistan सेंसस का data. This one is Microsoft Excel workbook worksheet. मैं इसको ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद यहीं पे हम इसके नेम चेंज कर देते हैं। से फॉर एग्जांपल जो पहला नेम है इसका नाम है जनाब प्रोविंस, आई वुड से, या रीजन इसको बोल देते हैं, प्रोविंस कह देते हैं फॉर नाउ, प्रोविंस। फिर आपके पास है ये दूसरा डेटा जिसके अंदर आपके पास मेरे ख्याल से ये डिस्ट्रिक्ट्स हो जाएंगे। I am just writing it down, so districts, ठीक है। फिर आपके पास ये हो गए मेरे ख्याल से सिटी। मैं सिर्फ नेम दे रहा हूँ, डेटा आपने देखना है, and then you can see that data, tehsil, district, city, इस तरीके से ये डेटा होता है। And then we have area in square kilometer and total population. So I would save this, go back. यहाँ से ये जो Pakistan का डेटा हमारे पास ये वाला मौजूद था, मैं यहाँ से इसको डिलीट कर देता हूँ मॉडल में से, क्योंकि इसके कॉलम नेम नहीं थे हमारे पास। और जैसे मैं वापस जाता हूँ इस डेटाबेस में, तो यहाँ पे हमारे पास डेटा वो नहीं है। Now we can load Excel workbook जो हमने अभी बनाई, इसको ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद ये डेटा मेरे पास कुछ इस तरीके से आ जाएगा। Then I can click on this data and then load this data, क्योंकि अब मेरे पास कॉलम के नाम नेम ठीक है। यूजुअली आपके पास जब भी कोई डेटा होता है उसको अच्छे तरीके से अगर वो उन्होंने ना बनाया हो, then it it makes some kind of issues, क्योंकि आपको ये C S V file read करना पड़ती है and then you can work on the data. अब यहाँ पे चेक करें कि हमारे पास ये डेटा आ चुका है। What I have to do, I have to create a kind of filled map first, just to see कि ये डेटा हमारे पास चलता है कि नहीं। मैं फिल्ड मैप पे क्लिक करता हूँ। फिल्ड मैप पे क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पे अपने डेटा पे आता हूँ। डेटा पे आने के बाद मैं यहाँ पे लोकेशन में जो डेटा है वो अपनी मर्जी से कोई भी ऐड कर सकता हूँ। से फॉर एग्जांपल मेरे पास प्रोविंस का डेटा मैंने लोकेशन में ऐड किया, it should show Pakistani province and here you can see कि आपके पास ये प्रोविंशियल डेटा आ चुका है। ऑब्वियसली मुझे लगता है कि इसके अंदर पंजाब नहीं है, but, uh, it's fine, it should be there. अगर हमने यहाँ पे अब टोटल पॉपुलेशन देखनी है तो मैं यहाँ पे लीजेंड के अंदर वो चीज़ डालूंगा। यू विल सी कि टोटल पॉपुलेशन की बेस पे आपके पास एक फील्ड मैप बन गया। ऑन दी अदर साइड अगर आप प्रोविंस नहीं चाहते, you can also do some kind of this thing, district, and this will show the district ये नामीबिया में चला गया, so there is something wrong. इसको मैं डिस्ट्रिक्ट को उठा के लोकेशन में डालता हूँ, that doesn't work, so something is wrong here because ये एन ए वैल्यू आपके पास काफ़ी थी। मैं सिटी को उठा के डालता हूँ, टोटल पॉपुलेशन को बंद करते हैं फिलहाल के लिए। सिटी के नेम के अंदर भी आपके पास नल वैल्यूज़ काफ़ी हैं। ऑन दी अदर साइड अगर मैं प्रोविंस को उठाता हूँ, so this is how it looks like. तो ये आपके पास एक map बन रहा है और यहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी को अगर मैं लीजेंड में रखूँगा so you will have population density like this, ठीक है। अब मैं आपको अपना डेटा दिखाता हूँ जिसके अंदर हमने काम किया। ऑब्वियसली ये डेटा मेरा नहीं है तो हमने इसे डाउनलोड किया, वी कैन सी कि क्या मसला है। अगर आप यहाँ पे गौर करें ना तो आपके पास बलोचिस्तान है, फाटा, इस्लामाबाद है, केपी है, पंजाब है, सिंध है, लेकिन there must be no values और something is wrong with this data set, जिसकी वजह से ये डेटा पूरे का पूरा हमें शो नहीं करवा रहा। मेरे पास एक और डेटा सेट है जो मैंने ऑलरेडी आपको दे दिया हुआ है। अगर आप एफ ए ओ स्टैट्स का डेटा देखें तो यहाँ पे आपके पास एक डेटा सेट है जिसके अंदर Pakistan के एरिया के अंदर बेसिकली जितनी भी प्रोडक्शन हुई है यू कैन सी दैट, और हर एक चीज़ को कैटेगरी वाइज आप डिवाइड कर सकते हैं। ऑब्वियसली इसके अंदर आपके पास जो डेटा है वो सिर्फ Pakistan का ही है और कोई डेटा नहीं है, सिटी वाइज डेटा नहीं है, so we can not, uh, work on this data. और otherwise here we have sub division population of Pakistan, और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये सब डिवीजन की पॉपुलेशन का डेटा हमारे पास मौजूद है, province, division, district, sub division. हम इसको लोड करने की कोशिश करते हैं। माइक्रोसॉफ्ट एक्स, ये कोमा सेपरेटेड वैल्यू है, मैं इसको भी एक्सेल में बना लेता हूँ। अगर आप बनाना चाहते हैं it's totally up to you. इसको मैं एक्सेल में इस वजह से कन्वर्ट कर रहा हूँ, then we can easily import it, वरना आप सी एस वी को भी इंपोर्ट कर सकते हैं। तो मैं अब ये वाले डेटा को मॉडल से निकाल देता हूँ जस्ट फॉर द सेफ्टी कि ये डेटा बिल्कुल अच्छा नहीं लगा, and that happens, it's, it's normal. तो यहाँ से मैं Pakistan का सब डिवीजन पॉपुलेशन का डेटा ओपन करता हूँ। जैसे मैं इस डेटा को ओपन करता हूँ it will come up like this. मैं इसे लोड कर देता हूँ। लोड करने के बाद ये डेटा मेरे पास कुछ इस तरीके से आ जाएगा लेफ्ट साइड के ऊपर। And now what I can do is मैं इसी डेटा को आपको, अ, ड्रॉ करके दिखाने की कोशिश करता हूँ। अगर मैं डिस्ट्रिक्ट को, अ, यहाँ से इनको पहले को रिमूव कर देते हैं, डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे पेस्ट करते हैं लोकेशन में। It's taking some time but it will show us soon इंशाल्लाह कि किस तरीके से ये काम करता है। अगर मैं यहाँ पे पॉपुलेशन देखूँ लीजेंड के अंदर, let's see, okay, district is not working, province, yes, province wise ये काम कर रहा है। And here we have this data set जिसके अंदर आप प्रोविंस वाइज चेक कर सकते हैं कि एवरीथिंग इज वर्किंग फाइन, और आप फिल डेटा बना सकते हैं, राइट। और आपके पास ये रेंज भी है, और रेंज जो है ये कलर्स को शो करती है। And here you can see the data of population. अगर मैं पॉपुलेशन को बंद करता हूँ then we have this province, और अगर मैं डिवीजन को लेके आऊँ, लेट्स सी, It's not showing anything. मैं प्रोविंस को लेके आता हूँ, province is showing this thing. अब देखते हैं क्या मसला है इस डेटा सेट के अंदर। सब डिवीजन के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ और सब डिवीजन के अंदर आपके पास नाम ऐसे हैं विच डजेंट शो अप, और ये है जी आपका text data, that's fine. Province का डेटा भी आपका टेक्स्ट डेटा है, text text text, district, sub division, district is this one, then you have area in kilometre. Province के डेटा सेट में पंजाब भी है, केपी है, फाटा भी है, सारा कुछ आ रहा है। So there is something wrong in the map. चलें एक और ट्राई करते हैं map के अंदर। डेटा हमारा ठीक है, मैं इस map को डिलीट करता हूँ और यहाँ पे हम सिंपल map एक बना के देखने की कोशिश करते हैं। मैं यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट को लोकेशन में ले आता हूँ एंड here you go, आपका डेटा काम कर रहा है, फील्ड का काम नहीं किया because of something is wrong. तो यहाँ पे आप देखें आपके हर डिस्ट्रिक्ट का डेटा Pakistan के अंदर आपको इस तरीके से नजर आ रहा है। और डिस्ट्रिक्ट के ऊपर अगर आप पॉपुलेशन 1998 का लीजेंड रखेंगे, so now you will see this kind of pie chart. और ऑब्वियसली हम पॉपुलेशन की बेस पे इसको देख सकते हैं, समथिंग लाइक दिस। और लीजेंड की बजाय आप क्या कर सकते हैं, you can also put this population in bubble size. तो जिस जहां पे जितनी पॉपुलेशन थी वहां पे आपके पास ये बबल साइज आ जाएगा। और ऑब्वियसली कुछ नामों का प्रॉब्लम है, कुछ india के अंदर भी आ रहे हैं, जैसे यहाँ पे हैदराबाद डिस्ट्रिक्ट है वो Pakistan में भी है, वो india में भी शो हो रहा है। तेहरान के अंदर आपके पास एक साउथ वजीरिस्तान डिस्ट्रिक्ट है तो वहाँ पे भी है। And here you can see आपके पास डिस्ट्रिक्ट शंगाल, शांगला डिस्ट्रिक्ट है तो वो चाइना के अंदर भी है। So that's why it's showing double minded things. और मैं डिस्ट्रिक्ट के बजाय अगर डिवीजन को सिलेक्ट करता हूँ, I can also do the same thing, और ये मैंने डिवीजन को लोकेशन पे लेके जाना है। एंड here you see कि हमारे पास डिवीजन वाइज डेटा आ गया। ऑब्वियसली एक डिवीजन डीजी खान डिवीजन जो है ये यहाँ पे शो कर रहा है, so something is wrong in the map that happens so often. और यहाँ पे एक हमें यूएसए के अंदर शो कर रहा है Badin division. So I mean that could happen as well, लेकिन ऑन द अदर साइड आपके पास ये डिस्ट्रिक्ट का डेटा इस तरीके से आ रहा है। And you can also draw this provincial data, ये भी आपके पास है। ओके, सो मसला क्या आ रहा था, india पंजाब के अंदर आपका पंजाब डिस्ट्रिक्ट शो हो रहा है बिकॉज इट डजेंट नो कि आपने Pakistan पंजाब में जाना है या india पंजाब में जाना है। So that's why that that is happening on the provincial level. But on the other side आप यहाँ से लोकेशन उठाएं और यहाँ से पॉपुलेशन आपने बबल साइज में डाली हुई है, दैट दैट इज फाइन। और यहाँ पे आप, uh, ऑल सेक्सेस की पॉपुलेशन देख सकते हैं and you can also have other data set जिसके अंदर आप सब डिवीजन भी देख सकते हैं। से फॉर एग्जांपल मैं सब डिवीजन करता हूँ, सो हर डिस्ट्रिक्ट का सब डिवीजन भी आ गया। And this is how you can create a simple map, Pakistani map, और, uh, बेसिकली आप Pakistan का डेटा इस तरीके से शो करवा सकते हैं। On the other side I would also recommend कि जब भी आप कोई प्लॉट बनाएं तो डिफरेंट ट्राई ज़रूर करें। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे शेप map देखता हूँ, ये मेरे पास एक शेप map है, सॉरी ये हमारे पास एक शेप map है और इस map के अंदर हम कोशिश करते हैं, हमारे पास जो शेप है इस वक्त वो ऑब्वियसली डिफरेंट आ रही है, तो मैं यहाँ पे प्रोविंस को लोकेशन पे डालता हूँ एंड let's see हमारे पास कौन सा डेटा आता है। ऑब्वियसली ये मेरे पास जो डेटा दिखा रहा है ये यूएस का दिखा रहा है map and it shouldn't be like that. So हमें क्या करना है बेसिकली यहाँ पे जब हमने शेप पे क्लिक करना है we have to actually look into कि किस एरिया की शेप होनी चाहिए ये, ठीक है। सो उस वजह से हमें इसको फॉर्मेट करना पड़ेगा and then we have to change the shape. और यहाँ पे अगर हम सिंपल map दोबारा से लेके आते हैं, now you have an idea कि किस तरीके से एक map बनता है। मैं क्विकली आपको दोबारा दिखाता हूँ। ये डिवीजन आ गया और यहाँ पे मैंने बबल साइज के अंदर जाके अपनी जो पॉपुलेशन है अर्बन की ऐड कर दी और हमारे पास जो पॉपुलेशन है रूरल की भी मैं यहाँ पे टूल टिप के अंदर ऐड कर देता हूँ। So this is how you can create a Pakistani map easily. यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। जो प्रॉब्लम थी इस map की वो भी मैंने आपको बताई, डेटा की प्रॉब्लम्स भी बताई जो आपके पास आती हैं, और there are many other problems जो जब आप डेटा के ऊपर काम कर रहे हो तो आती हैं। सो इसका बेहतरीन तरीका ये होता है कि आप लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड का डेटा जो है वो लेके आएँ। वो कैसे आता है? जब भी आप पाकिस्तानी पंजाब की बात करेंगे उसका लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड डिफरेंट होगा, इंडियन पंजाब का डिफरेंट होगा। इसी तरीके से जो शांगला रीजन है वो चाइना में भी है और Pakistan में भी है। सो बेस्ड ऑन that जो अभी मुझे map दिखा रहा था, based on that you have to put your latitude and longitude. Latitude longitude क्या होते हैं? ये बेसिकली कोऑर्डिनेट सिस्टम है। जब आप कोई भी map ड्रॉ करते हैं तो आपको वो स्पेसिफिक कोऑर्डिनेट उस लोकेशन के आपको देने पड़ते हैं, other than the names of the cities और द डिवीजन और the sub divisions. So this is how you can create map. अब आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप कोविड नाइन्टीन का डेटा निकालें और उस पर अपनी प्रैक्टिस करेंगे Pakistan के किस एरिया में कितना कोविड नाइन्टीन फैला हुआ था विद लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड। कहाँ पे आपने लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड ऐड करने हैं? You have to just drag and drop the columns here, latitude and here your longitude. और अगर आप देखें तो यहाँ से आप latitude and longitude of, for example मैं यहाँ पे लिखता हूँ फैसलाबाद, तो ये चेक करें आपके पास ये इस तरीके से लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड दोनों आ जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे आपके पास 73 degree, 74 degree and then you have this degrees. Other than that you have different kind of systems यहाँ पे जा, जाके आप अपने लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड देख सकते हैं। It's very simple and you have to create two columns और वहाँ पे आप जाके अपने कोऑर्डिनेट्स देख सकते हैं। इनको हम जीपीएस कोऑर्डिनेट्स भी बोलते हैं, समथिंग लाइक दिस, जिसमें आपके पास, uh, डिग्री मिनट्स एंड सेकंड्स होते हैं and then you can actually look into the latitude and longitude of your data. यहाँ तक क्लियर हो गया। प्लीज़, uh, इस तरह के लेक्चर्स को अगर आप लाइक करते हैं जिसमें मैं एरर्स को भी साथ में दिखाता हूँ, so write down in the comment section अगर आप चाहते हैं कि सिर्फ टू द पॉइंट वीडियोस हों, लेक्चर्स हों और आपको सिर्फ एक चीज़ बना के दे दी जाए, then you can also let me know. अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। See you in the next one. अल्लाह हाफिज़।